नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित आपका स्वागत करता हूं आपके अपने channel study with ALISH ALEX पर। और आप जानते हैं हम अपने चैनल के माध्यम से आर ओ आर ओ की तैयारी करा रहे हैं और हमारा उद्देश्य है आपको कम समय में बेहतर कंटेंट उपलब्ध कराना। और इसी कड़ी में आगे जुड़ते हुए आज का जो हमारा वीडियो हो जाएगा ये हो जाएगा आपका साइंस यानी विज्ञान से संबंधित, और इसमें आपको मिल जाएंगे टॉप हंड्रेड क्वेश्चन। और ये वो क्वेश्चन है जो बार बार आपकी परीक्षा में पूछे जाते रहे हैं और आगे भी आने की संभावना हो जाती है। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू कर लेते हैं आज का हमारा टॉप हंड्रेड क्वेश्चन का वीडियो। ये हो जाएगा आपका साइंस से संबंधित। और चलिए देख लेते हैं हमारा आज का पहला क्वेश्चन क्या हो जाता है। और ये वो क्वेश्चन है जो बार बार आपकी परीक्षा में पूछे जाते रहे हैं। बात कर लेते हैं पहले क्वेश्चन के बारे में। सब्जी के रूप में उपयोग किए जाने वाले पौधों से संबंधित अध्ययन को क्या कहा जाता है? सब्जी के रूप में जो उपयोग किए जाते हैं उनको से संबंधित जो आपका अध्ययन हो जाता है उसको क्या कहा जाएगा? तो उसको कहा जाएगा ओलेरी कल्चर। ठीक है, ओलेरी कल्चर हो जाता है आपका, जो सब्जियों के अध्ययन को ओलेरी कल्चर कहा जाता है। फ्लोरिकल्चर की बात करेंगे, ये आपके लिए समझना जरूरी हो जाता है, यहाँ से भी आपके क्वेश्चन बनते हैं। तो फ्लोरिकल्चर ये आपका हो जाता है फूलों की खेती से संबंधित, ये आपका फूलों की खेती हो जाएगा। इसके बाद बात करेंगे पोमोलॉजी की, तो पोमोलॉजी ये आपका हो जाता है फलों की खेती। ठीक है, ये आपका फलों की खेती हो जाता है, ये हो जाता है आपका पोमोलॉजी। बात कर लेते हैं एग्रोनॉमी की, तो एग्रोनॉमी आपका फसलों से संबंधित जो आपका अध्ययन होता है उसको कहा जाता है। ठीक है, फसलों के अध्ययन को आपका एग्रोनॉमी कहा जाएगा। ठीक है, ये चीज़ आपने समझ ली है और इनसे आपके क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एक का करेक्ट आंसर आपका बी हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो के बारे में, और आपसे पूछा गया है कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है, ये आपको बताना है। कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाएगा? तो ये कहा जाएगा एंटोमोलॉजी। एंटोमोलॉजी कहा जाएगा कीटों के अध्ययन को, क्योंकि एंट माने जो है आपका चींटी होता है और चींटी जो होती है ये आपकी कीट होती है। ठीक है, और इसीलिए इसको जो है एंटोमोलॉजी कहा जाता है कीटों के अध्ययन को। ठीक है, ये चीज़ आपने समझ लिया है। बात कर लेते हैं इथनोलॉजी के बारे में, तो विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण का जो तुलनात्मक अध्ययन होता है ये हो जाता है आपका एथनोलॉजी। ठीक है, संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरणों के तुलनात्मक अध्ययन को एथनोलॉजी कहा जाएगा। इथोलॉजी की बात करेंगे, ये आपके जंतु के व्यवहार का अध्ययन इसको जो है कहा जाएगा, जो आपके जंतु हो जाते हैं। ठीक है, जंतुओं के व्यवहार के अध्ययन को क्या कहा जाएगा? इथोलॉजी कहा जाएगा। इक्योथोलॉजी की बात करेंगे तो ये आपका मत्स्य की संरचना, कार्य की और इसके जो अध्ययन को यह कहा जाएगा इक्योथोलॉजी। किसको? जो आपका मत्स्य होता है। ठीक है, मत्स्य के अध्ययन को जो है इक्योथोलॉजी कहा जाएगा। और एंटोमोलॉजी आपने समझ लिया है। ठीक है, कीटों के अध्ययन को एंथोमोलॉजी कहा जा एंटोमोलॉजी कहा जाता है।
बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है? नहीं आपसे पूछा गया है, यहाँ आपको ध्यान देना है। सबसे पहले सबसे पहले आपका ध्यान जाना चाहिए आपसे सही पूछा है या आपसे गलत पूछा है, ठीक है। उसके बाद जो है आपको क्वेश्चन पर आना है। और बात कर लेते हैं बायोनोमिक्स के बारे में। तो बायोनोमिक्स किससे संबंधित हो जाता है ये आपको बताना है। बात कर लेते हैं बायोनोमिक्स के बारे में। तो ये जो हो जाता है आपका जीवधारियों के और उनके वातावरण के साथ संबंध के अध्ययन को आपका कहा जाता है बायोनोमिक्स, ठीक है। तो ये आपका हो जाता है गलत। जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण एवं पद्धति के अध्ययन को अजैव तंत्र पर इसका प्रयोग हो जाता है, तो इसको जो है बायोनोमिक्स नहीं कहा जाएगा, इसको कहा जाएगा बायोनिक्स, ठीक है। इसीलिए जो है मिलता जुलता हो जाता है, ये आपका हो जाता है बायोनिक्स, ठीक है। ये चीज़ आपने समझ लिया। बायोनोमी की बात करेंगे तो ये आपका जीवन के नियमों का अध्ययन हो जाएगा बायोनोमी। जनांकी की बात करेंगे, मानव जनसंख्या एवं मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों का अध्ययन हो जाता है आपका जनांकिकी, ठीक है। इस जनांकिकी से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मेलेलोलॉजी की बात करेंगे, ये आपका मोलेस्को और उनके खोलों से के अध्ययन से संबंधित हो जाएगा मेलोलॉजी। और यहाँ आपसे पूछा गया था गलत कौन सा हो जाता, तो ये आपका गलत हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर चार के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही है? यहाँ आपसे सही पूछ लिया गया है, कौन सा सही हो जाता है ये आपको बताना है, और सही कौन सा हो जाएगा ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चार। बात कर लेते हैं जो आपका टेरोटोलॉजी हो जाता है, तो टेरोटोलॉजी किसको कहा जाता है? ये आपका जंतु विज्ञान की शाखा नहीं होती है, ये आपका गलत हो जाता है। तो टेरोटोलॉजी कहा जाएगा शारीरिक विकास में आने वाली असमानताओं के अध्ययन को कहा जाएगा आपका टेरेटोलॉजी, ठीक है। तो ये तो आपका गलत हो जाता है। जेरेंटोलॉजी की बात की गई है, जेरेंटोलॉजी किससे संबंधित है? तो जेरेंटोलॉजी हो जाती है आपकी वृद्धावस्था एवं काल प्रभावन से, और ये आपका दिया गया है वृद्धावस्था एवं काल प्रभावन के सामाजिक, मनोवैज्ञानिक तथा जैविक पहलुओं के अध्ययन की विद्या को क्या कहा जाएगा? जेरेंटोलॉजी कहा जाएगा। आपसे पूछा गया सही कौन सा, तो सही केवल आपका हो जाता है बी। ओंकोलॉजी की बात कर लेते हैं। ओंकोलॉजी किसको कहा जाएगा? तो चिकित्स चिकित्सा विज्ञान की वह शाखा होती है जिसके अंतर्गत कैंसर से संबंधित जो है अध्ययन किया जाएगा, वो आपका ओंकोलॉजी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ कहेंगे कैंसर से संबंधित जो आपका अध्ययन होगा उसको ओंकोलॉजी कहा जाएगा। बात कर लेते हैं ऑर्निथोलॉजी की। तो ऑर्निथोलॉजी ये आपका जंतु विज्ञान के एक शाखा होती है और जिसके अंतर्गत जो है पक्षियों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। ये आपके जो है बाकी गलत हो जाते हैं, ठीक है। ऑर्निथोलॉजी के अंतर्गत आपका पक्षियों का अध्ययन आ जाएगा, ओंकोलॉजी के अंतर्गत आपका कैंसर का अध्ययन आ जाएगा, और जेरेंटोलॉजी के अंदर ये आपका वृद्धावस्था का अध्ययन आ जाएगा, और टेरेटोलॉजी के अंतर्गत ये आपका आ जाता है शारीरिक विकास में आने वाली असमानताओं का अध्ययन, ठीक है। आपने समझ लिया है इसमें से सही कौन सा है, तो सही केवल आपका बी हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सही सुमेलित है? सही सुमेलित है ये आपको बताना है। और यहाँ हम बात करेंगे फिलोलॉजी के बारे में।
तो फिलोलॉजी ये आपका शब्दकोश का संकलन नहीं है, ये आपका हो जाता है गलत। फिलोलॉजी किसको कहा जाएगा? ये भाषा की संरचना और विकास के इतिहास को अध्ययन हो जाता है फिलोलॉजी, ठीक है। तो ये तो आपका हो जाता है गलत। बात कर लेते हैं दूसरे वाले की, लेक्सिकोग्राफी, ये आपका डाक टिकटों का अध्ययन नहीं है, ये भी आपका गलत हो जाता है। लेक्सिकोग्राफी किसको कहा जाता है? एक शब्दकोश का जो संकलन होता है, यानी आप कह सकते हैं लेक्सिकोग्राफी ये आपका हो जाता है शब्दकोश का जो संकलन है, ये आपका लेक्सिकोग्राफी कहा जाएगा। बात कर लेते हैं पीसीकल्चर की, तो इसमें जो है मत्स्य पालन या मछली पालन आ जाएगा, तो ये आपका करेक्ट हो जाता है। सेरीकल्चर ये वन संवर्धन से संबंधित नहीं है, ये भी आपका गलत हो जाएगा। सेरीकल्चर कहा जाएगा आपका कच्चे रेशम, ये कहा जाएगा आपका रेशम के उत्पादन से संबंधित, ठीक है, रेशम के उत्पादन से संबंधित हो जाएगा, या फिर आप कह सकते हैं कि रेशम के कीट जो पाले जाते हैं उससे संबंधित जो आपका अध्ययन होता है उसको जो है सेरीकल्चर कहा जाएगा। आपसे पूछा गया कौन सा सुमेलित हो जाता है, तो सी आपका सुमेलित हो जाता है, बाकी आपके गलत हो जाते हैं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर छः के बारे में। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और इधर आपकी सूची एक दी गई है, इधर आपकी सूची दो हो जाती है। बात करेंगे सेरोलॉजी की। सेरोलॉजी किससे संबंधित हो जाती है? और इसमें हमारे इस वीडियो में हमारे टॉप मिल जाते हैं आपको टॉप हंड्रेड क्वेश्चन, और ये सारे क्वेश्चन आपको ऐसे मिलते हैं जो कहीं ना कहीं आपकी परीक्षा में पूछे गए हैं, पिछली बार भी पूछे गए हैं और आगे भी आने की संभावना हो जाती है इन क्वेश्चनों की। और इससे बाहर जो है क्वेश्चन कभी ना ही जाते हैं और ना ही ना ही कभी गए हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। इस वीडियो में जितने आपको क्वेश्चन दे दिए गए हैं इनमें से काफ़ी क्वेश्चन आपको जो है आपकी परीक्षा में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ हम बात कर लेते हैं सेरोलॉजी के बारे में। सेरोलॉजी किससे संबंधित हो जाती है ये आपको बताना है। तो सेरोलॉजी संबंधित हो जाती है आपकी रुधिर सीरम या के अध्ययन से, तो ये आपका करेक्ट हो जाता है, ठीक है, आपका करेक्ट हो जाता है। ए का हो जाता है फोर। और ओरोलॉजी की बात करेंगे तो ओरोलॉजी किससे संबंधित हो जाती है? ओरोलॉजी आपकी पर्वत के अध्ययन से संबंधित हो जाती है। ए का चार हो जाएगा और बी का आपका तीन हो जाएगा, और ए का चार और बी का तीन आपका दिया गया है केवल एक ही ऑप्शन में, और ये ऑप्शन हो जाता है आपका सी, ठीक है। ये चीज़ आपको देख लेनी है। बात कर लेते हैं ऑर्निथोलॉजी के बारे में, ये आपका हो जाता है संबंधित पक्षियों के अध्ययन से। पैलिनोलॉजी ये आपका पराग के अध्ययन से संबंधित हो जाता है, और ये वो क्वेश्चन है जो आपकी परीक्षा में एज इट इज़ आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो करेक्ट आंसर ये आपका हो जाता है सी, ठीक है। सी का आपका दो हो जाता है और एक डी का आपका एक हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात के बारे में। विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत को किसने दिया था, ये आपको बताना है। विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत को किसने दिया था, और इसका जो करेक्ट आंसर ये हो जाता है आपका डी ब्रिज। डी ब्रिज के द्वारा विकास उत्परिवर्तन के सिद्धांत को दिया गया था।
बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ के बारे में। आर्कियोप्टेरिक्स क्या हो जाता है ये आपको बताना है। आर्कियोप्टेरिक्स क्या हो जाता है? सरीसृप पक्षियों के बीच की कड़ी, जुरेसिक काल का स्तनधारी, एक मानव जाति या फिर आपका मेसोजोइक सरीसृप। आपको बताना है कौन सा इनमें से करेक्ट हो जाएगा। आर्कियोप्टेरिक्स आपसे पूछा गया है और इसका जो करेक्ट आंसर ये आपका हो जाता है सरीसृप व पक्षी के बीच की जो कड़ी होती है उसको जो है आर्कियोप्टेरिक्स कहा जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नौ के बारे में। विकास के मुख्य कारक क्या क्या हो जाते हैं ये आपको बताना है। विकास के मुख्य कारक से आपसे क्वेश्चन पूछा गया है और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है प्राकृतिक वातावरण। प्राकृतिक वातावरण विकास का मुख्य कारक हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस के बारे में। आधुनिक वर्गीकरण के पिता कौन कहलाते हैं? ये क्वेश्चन बार बार आपकी परीक्षा में पूछा जाता रहा है। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा दस और आपसे पूछा गया है आधुनिक वर्गीकरण के पिता कौन कहलाते हैं? तो ये हो जाते हैं आपके लीनियस। लीनियस को आधुनिक वर्गीकरण के पिता के रूप में जाना जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह के बारे में। सबसे बड़ा स्तनपायी कौन है? तो ये जो सब जानते हैं, सबसे बड़ा स्तनपायी आपका व्हेल हो जाता है। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन जो है आपसे पूछे रहे हैं। और व्हेल की लंबाई आपसे पूछी जा सकती है तो लगभग तैंतीस मीटर जो इसकी लंबाई हो सकती है। ठीक है, ज़रूरी नहीं है इतनी हो। ठीक है, तैंतीस मीटर के आसपास इसकी जो लंबाई हो सकती है और इसका जो वजन है वो आपका 180 मीट्रिक टन के आसपास हो सकता है। ठीक है, मीट्रिक टन में जो है इसका वजन आंका जाता है 180 मीट्रिक टन। और ये सबसे बड़ा जीव हो जाता है पृथ्वी पर पाए जाने वाला जो आपका स्तनपायी हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर बारह के बारे में। निम्नलिखित में से कौन मछली है? मछली है ये आपको बताना है। और स्टार फिश की बात करेंगे, ये आपका मछली नहीं होती है। कैटफिश ये आपका एक मछली की प्रजाति हो जाती है। सिल्वर फिश ये भी मछली नहीं है और डेविस फिश ये भी मछली नहीं है। मछली कौन सी हो जाती है? कैटफिश आपकी मछली हो जाती है। यहाँ बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह के बारे में। निम्न में से कौन स्तनपायी हो जाता है? स्तनपायी आपसे यहाँ भी पूछा गया है और ये वो क्वेश्चन है जो आपको बदल बदल कर जो है हर साल आपसे पूछ लिए जाते हैं। आपसे पूछा गया कौन सा स्तनपायी हो जाता है, तो ये आपका व्हेल जो है स्तनपायी हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के बारे में। एम्फीबिया होते हैं, एम्फीबिया क्या होते हैं ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर ये आपको का हो जाता है जल और थल दोनों में रह सकने वाले पशु। जो आपके जल और स्थल दोनों पर रह सकने वाले पशु होते हैं उनको जो है एम्फीबिया कहा जाता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है एम्फीबिया से।
और इनका जो उदाहरण है ये आपका हो जाता है जो मेंढक होते हैं, ये आपके दोनों जगह रह सकते हैं, जल में भी रह सकते हैं और आपके थल में भी रह सकते हैं, ठीक है। मेंढक जो है सबसे अच्छा उदाहरण हो जाता है एम्फीबिया का, आपसे जो है ये भी पूछा जा सकता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह के बारे में। पौधों के कौन से भाग, पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होती है? पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होती है ये आपको बताना है। तो पौधे का जो हल्दी भाग होता है ये आपका हो जाता है तना, ठीक है। तना जो है ये हो जाता है हल्दी, और पौधे के हल्दी जो प्राप्त होती है ये आपकी तने से प्राप्त होती है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह के बारे में। निम्न को सुमेलित कीजिए। सुमेलित करना है आपको, कौन कौन से हो जाएंगे आपको बताना है। बात कर लेते हैं परकंद के बारे में। परकंद आपका क्या हो जाता है? तो परकंद आपका हो जाता है अदरक, ठीक है। अदरक जो है ये आपका परकंद हो जाता है। रूपांतरित स्तंभ की बात करेंगे तो ये आपका हो जाता है आलू, ठीक है। ये तना होता है जो आपका रूपांतरित हो जाता है, उसका जो है आलू बन जाता है। घटपर्णी क्या होता है? घटपर्णी एक कीटभक्षी पौधा होता है, ठीक है, और इसके बारे में आपने पहले भी पढ़ रखा होगा। कैसीन की बात करेंगे तो कैसीन ये आपका दुग्ध प्रोटीन हो जाता है, जो दूध के अंदर प्रोटीन होती है ये हो जाता है आपका कैसीन। इस तरह से आप कह सकते हैं ए का आपका एक हो जाएगा और बी का आपका तीन हो जाएगा और सी का आपका दो हो जाएगा और सी का दो केवल आपका दिया गया है ऑप्शन नंबर ए में, ठीक है। इस तरह से आपका ए ऑप्शन जो है ये करेक्ट हो जाता है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। और हमें मोटिवेट करने के लिए एक लाइक तो आपका बनता ही है। और इस वीडियो की फ्री पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं और अब आप हमारे व्हाट्सअप चैनल से भी जुड़ सकते हैं। और यहाँ आप जानते हैं हम जो है कम समय में बेहतर तैयारी में विश्वास रखते हैं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? नहीं है ये आपसे पूछा गया है, कौन सुमेलित नहीं है। अफीम की बात करेंगे तो अफीम ये आपका अफीम की डूडी से संबंधित हो जाएगा। सन की बात करेंगे तो सन एक ये तना हो जाएगा, तो ये तो करेक्ट हो जाएगा। नारियल क्या हो जाएगा? नारियल एक जो है मांसल पर्ण नहीं है। नारियल की बात करेंगे तो नारियल आपका हो जाता है भ्रूण पोष, ठीक है, ये आपका हो जाता है नारियल। केसर की बात करेंगे तो केसर एक मसाला हो जाता है, ठीक है। बाकी सभी सही हो जाते हैं और आपका केवल सी गलत हो जाता है, क्योंकि सी जो है ये आपका नारियल मांसल पर्ण से संबंधित नहीं है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह के बारे में। लौंग को निम्नलिखित भाग से प्राप्त किया जाता है, किस भाग से प्राप्त किया जाता है ये आपको बताना है। लौंग की बात की गई है।
और लौंग को आपका जो है एक शुष्क पुष्पकली के रूप में जाना जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही है? सही आपसे पूछा गया है, कौन सही हो जाएगा। इधर आपके फल दिए गए हैं, इधर आपके खाने का भाग दिया गया है। और सेब की बात करेंगे तो सेब का जो है भ्रूण पोष नहीं खाया जाता, ये आपका गलत हो जाता है। भ्रूण पोष खाया जाता है आपका नारियल का। नारियल की बात करेंगे तो नारियल का जो है मांसल पुष्पासन नहीं खाया जाता है, मांसल पुष्पासन खाया जाता है सेब का। बात करते हैं लीची की, तो लीची का जो है ये आपका फल भित्ति नहीं खाई जाती है। तो लीची का क्या खाया जाता है? लीची का मांसल जो आपका बीज चोल होता है वो खाया जाता है, ठीक है, बीज चोल खाया जाता है आपका लीची का। इसके बाद बात कर लेते हैं मटर की, तो मटर का क्या खाया जाता है? मटर का भ्रूण और बीज को खाया जाता है, ठीक है। तो आपसे सही पूछा गया तो सही आपका केवल डी हो जाता है। भ्रूणपोष और पूर्ण बीज जो, जो आपका बीज होता है, पूर्ण बीज, ये आपका खाया जाता है मटर का। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर बीस के बारे में। प्याज से आने वाली गंध का क्या कारण हो जाता है, ये आपको बताना है। प्याज से आने वाली गंध का कारण आपसे पूछा गया है और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है सल्फर यौगिक। सल्फर यौगिक की वजह से प्याज में गंध आती है। ये वो क्वेश्चन है जो आपको एज it is आपकी परीक्षा में देखने को मिल सकते हैं। बात कर लेते हैं किसके बारे में, निम्नलिखित में से कौन सा गलत हो जाएगा ये आपको बताना है। गलत आपसे पूछा गया है। कुनैन की बात करते हैं तो कुनैन आपका ये आपका मलेरिया के लिए संबंधित हो जाता है, मलेरिया की दवाई बनाई जाती है कुनैन से। लाल मिर्च की बात करते हैं, ये जो है आपका एरिकोलिन से संबंधित नहीं है, ये आपका गलत हो जाता है। और लाल मिर्च में क्या पाया जाता है? कैप्सेसिन पाया जाता है लाल मिर्च में, कैप्सेसिन ये हो जाता है, ठीक है। तो ये आपका लाल मिर्च में पाया जाता है, तो ये आपका गलत हो जाता है और आपसे गलत ही पूछा गया है। सहतूत की बात करेंगे तो सहतूत में आपका सोरोसिस पाया जाता है। मटर की बात करेंगे तो मटर में आपका साग पाया जाता है, ठीक है। ये जो है संबंधित हो जाते हैं इस तरह से। और इक्कीस का केवल एक गलत हो जाता है, वो हो जाता है आपका बी। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस के बारे में। मरुस्थलीय पौधों की जड़ें लंबी होती हैं क्यों? क्यों लंबी होती है मरुस्थलीय पौधों की जड़ें, ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है जड़ें पानी की तलाश में लंबी होती चली जाती हैं, ठीक है। इसलिए मरुस्थलीय पौधे जो होते हैं ये आपके लंबी जड़ों वाले हो जाते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सा सही हो जाएगा ये आपको बताना है। सही आपसे पूछा गया है और यहाँ क्वेश्चन हो जाता है आपका तेईस और इसका जो करेक्ट आंसर है वो हम देख लेते हैं।
तृणभक्षी की बात की गई है तो क्या ये प्राथमिक उपभोक्ता हो जाते हैं, तो ये आपका करेक्ट हो जाता है। जो आपके तृणभक्षी होते हैं ये आपके तृण मतलब जो आपके घास फूस और तिनके खाने वाले होते हैं, ये आपके प्राथमिक उपभोक्ता हो जाते हैं। तो ये तो आपका हो जाता है करेक्ट। बात कर लेते हैं स्वजीवी। स्वजीवी ये आपका विबंधक नहीं होता है, ये आपका गलत हो जाता है। और परोपजीवी की बात करेंगे तो ये आपका उत्पादक परोपजीवी। मृतोपजीवी जो मृतों के ऊपर जो है आश्रित रहते हैं, ये आपके उपभोक्ता नहीं हो सकते हैं, ठीक है। तो तीनों आपके गलत हो जाते हैं और आपका सही हो जाता है केवल एक। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही हो जाता है ये आपको बताना है, सही आपसे पूछा गया है। सेब की बात करेंगे, सेब में क्या पाया जाता है, तो लाइकोपिन सेब में नहीं पाया जाता है। लाइकोपिन पाया जाता है आपका टमाटर में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। टमाटर में आपका लाइकोपिन पाया जाता है। सेब में क्या पाया जाता है, सेब में आपका एंथ्रोसाइनिन पाया जाता है। क्या पाया जाता है, ये आपका पाया जाता है एंथ्रोसाइनिन, ये पाया जाता है आपका सेब में, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे टमाटर की, तो टमाटर में आपका लाइकोपिन हो जाता है, तो ये जो है दो गलत हो जाते हैं। और पपीते की बात करेंगे, पपीते में क्या पाया जाता है, पपीते में आपका पाया जाता है कैरिथ्राजेंथिन। यहाँ पर जो है आपके ऑप्शन दिए गए हैं, पपीते में आपका कैरिथ्राजेंथिन पाया जाता है। हल्दी की बात करेंगे तो हल्दी में आपका पाया जाता है कुरकुमिन, हल्दी में आपका कुरकुमिन पाया जाता है, तो ये आपका करेक्ट हो जाता है। और आपसे पूछा गया सही कौन सा है, तो सही केवल आपका हो जाता है डी, हल्दी में आपका कुरकुमिन पाया जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 25 के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही हो जाएगा। सही यहाँ भी आपसे पूछा गया है, इधर आपके उत्पन्न रोग हो जाते हैं और इधर आपके तत्वों की कमी हो जाती है। किस तत्व की कमी से कौन सा रोग हो जाता है ये आपको बताना है। बात कर लेते हैं मक्का में जो विटकली होती है, तो ये आपका बोरान की कमी से नहीं होता है, ये आपका हो जाता है गलत। मक्का में जो विटकली का रोग होता है ये आपका जस्ता की कमी से हो जाता है, ठीक है। किसकी कमी से हो जाएगा, ये आपका जस्ता की कमी से हो जाएगा। धान में जो खैरा रोग है ये आपका जस्ता की कमी से हो जाएगा, तो दूसरा तो आपका हो जाता है करेक्ट। ज्वार में जो आपका जहरीलापन हो जाता है ये आपका कॉपर की वजह से नहीं होगा, ये भी आपका गलत हो जाएगा। ये किसकी वजह से हो जाएगा, ये आपका प्रूसोनिक एक अम्ल होता है, ये हो जाता है आपका प्रूसु प्रूसिक अम्ल, ठीक है। प्रूसिक अम्ल की वजह से ये हो जाता है आपका ज्वार में जहरीलापन। फूल गोभी में ब्राउनिंग की बात करेंगे, फूल गोभी जब ब्राउन होनी शुरू हो जाती है किस वजह से होगी, तो ये हो जाती है आपकी मोब्लिडेनियम की वजह से नहीं होती है, तो ये आपकी बोरान की वजह से हो जाती है, ठीक है। बोरान की वजह से आपकी फूल गोभी में ब्राउनिंग आ जाती है। आपसे पूछा गया था कौन सा सही है, तो सही केवल एक हो जाता है और वो हो जाता है आपका बी।
और चलिए बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा छब्बीस। निम्नलिखित में से कौन सही है? यहाँ भी आपसे सही पूछा गया, कौन सा आपका सही हो जाएगा, सही केवल आपको बताना है। यहाँ बात करेंगे मिर्च में जो चटपटाहट होती है किसकी वजह से हो जाती है। तो मिर्च में जो चटपटाहट ये आपका कैप्सानाथिन की वजह से नहीं होती है, ये हो जाती है आपकी कैप्सेनिन की वजह से। और ये हो जाता है आपका कैप्सेनिन, कैप्सेनिन की वजह से जो है मिर्च में जो है चटपटाहट हो जाती है। आलू का हरा रंग किसकी वजह से हो जाता है? तो आलू का जो हरा रंग है ये आपका हो जाता है सोलेनिन की वजह से, तो ये भी आपका गलत हो जाता है। किसकी वजह से? सोलोनिन की वजह से हो जाता है आलू का हरा रंग। गाजर में लाल रंग की बात की गई है, ये किसकी वजह से हो जाता है? तो गाजर में जो लाल रंग है ये आपका एंथ्रोसाइनिन की वजह से हो जाता है और यही जो है आपका सही दिया गया है। बात कर लेते हैं मिर्च में जो लाल रंग आता है ये किसकी वजह से होता है। तो मिर्च में जो लाल रंग है ये आपका आइसोसाइनाइड की वजह से नहीं आएगा, ये आएगा आपका कैप्सेनाथिन की वजह से। ठीक है, ये चीज़ें आपने समझ ली हैं। मिर्च में लाल रंग आपका कैप्सेनाथिन की वजह से आ जाएगा। मिर्च में जो चटपटाहट है ये आपकी कैप्सेसिन की वजह से आ जाएगी। आलू का हरा रंग ये आपका सोलोनिन की वजह से आ जाएगा और गाजर में जो लाल रंग है ये आपका एंथ्रोसाइनिन की वजह से आ जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस के बारे में। बर्फ से ढकी हुई झील के अंदर मछली कैसे जीवित रह सकती है ये आपको बताना है। जो आपकी एक झील है उसके ऊपर बर्फ आ गई है और वो जो है पूरी जो है बर्फ से ढक गई है और उसके अंदर जो फिर भी मछलियाँ जीवित रह जाती है, किस तरह से रह जाती हैं ये आपको बताना है। उन्हें ऑक्सीजन अधिक मात्रा में प्राप्त होता है, ऐसा तो नहीं होगा, ऑक्सीजन अधिक मात्रा में कहाँ से आ जाएगा। वे सांस को रोक लेती हैं, ये ऐसा भी नहीं होगा, सांस को कितनी देर तक रोक सकती हैं मछली। तलों के निकट पानी नहीं जमता तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा। जो आपका तल होता है उसके जो निकट है पानी, जो ऊपर का हिस्सा जम जाएगा, बाकी जो तल होंगे इधर उधर का जो एरिया होगा वो जो है नहीं जमता है, तो वहाँ से जो है वो उनको ऑक्सीजन मिलती रहती है। उनका शारीरिक ताप बढ़ जाता है तो ऐसा भी नहीं होगा, शारीरिक ताप बढ़ने से सांस का कोई मतलब नहीं है। तो आपका जो सत्ताईस का करेक्ट आंसर ये आपका हो जाता है सी। ठीक है, ये चीज़ आपको समझ लेनी है, यहाँ से बार बार आपकी परीक्षा में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस के बारे में। अफीम पाया जाता है, अफीम कहाँ पाया जाता है? फूल में, पत्ते में, बिना पके फल के लेक्टस में या फिर आपका मूल में। अफीम आपसे पूछा गया है और ये जो पाया जाता है बिना पके फल के लेटेक्स में जो है ये पाया जाता है अफीम। ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन के बारे में। लाइकेन क्या होते हैं? लाइकेन आपसे पूछे गए हैं, लाइकेन क्या हो जाएंगे?
तो लाइकेन हो जाते हैं आपके जो कवक और शैवाल होते हैं, इनको जो है लाइकेन कहा जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीस के बारे में। अधिकांश कवक की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? किसकी बनी होती है? अधिकांश कवक की कोशिका भित्ति। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है काइटिन की। अधिकांश कवक की जो कोशिका भित्ति है ये आपकी काइटिन की बनी होती है। और चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस के बारे में। ये हमारा क्या हो जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा सही है ये आपसे पूछा गया है। और दही की बात करते हैं, दही में कौन सा जीवाणु पाया जाता है? तो दही में आपका लैक्टोबैसिलस पाया जाता है, स्ट्रेप्टोकोकस नहीं पाया जाएगा। पनीर की बात करेंगे, पनीर में भी आपका लैक्टोबैसिलस पाएगा, ये भी आपका गलत हो जाता है। मक्खन की बात करेंगे तो मक्खन में आपका लैक्टोबैसिलस नहीं पाया जाता है। और यहाँ बात करेंगे तंबाकू की, तंबाकू जो है आपका क्यूरिंग से संबंधित हो जाता है। तीन आपके गलत हो जाते हैं और डी आपका करेक्ट हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस के बारे में। वायुमंडलीय नाइट्रोजन को मृदा में स्थिर करने वाली असहजीवी जीवाणु कौन से हैं, ये आपको बताना है। असहजीवी की बात की गई है, कौन से हो जाएंगे ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा माइको जो बैक्टीरियम होते हैं ये भी हो जाते हैं, कैइजोआराना और एरोराइजोबियम ये भी हो जाते हैं असहजीवी, एजिटोबैक्टर और क्लास्ट्रीडियम जीवाणु जो होते हैं, क्लास्ट्रीडियम जीवाणु ये भी हो जाते हैं, और उपयुक्त सभी जो हैं इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वायुमंडल नाइट्रोजन को मृदा में स्थिर रखने वाले असहजीवी आपसे पूछे गए हैं, तो उपयुक्त सभी जो हैं ये हो जाते हैं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस के बारे में। जैव कोशिका का कौन सा भाग पावर हाउस कहलाता है? पावर हाउस कौन सा कहलाता है ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर ये आपका हो जाता है माइटोकॉन्ड्रिया, और ये आपने काफ़ी अच्छी तरह से पढ़ा हुआ है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस के बारे में। जंतु कोशिका में किसका अभाव होता है ये आपको बताना है। जंतु कोशिका की बात की गई है, किसका अभाव हो जाएगा जंतु कोशिका में? राइबोसोम का, माइटोकॉन्ड्रिया का, कोशिका भित्ति का या न्यूक्लियस का। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है कोशिका भित्ति, या आपकी जंतु कोशिका में इसका अभाव हो जाता है। आप कह सकते हैं जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। तो चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा थर्टी फाइव। कोशिका सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है ये आपको बताना है। कोशिका सिद्धांत की बात की गई है और ये किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है, और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है स्लाइडेन व स्वान के द्वारा। स्लाइडेन व स्वान के द्वारा जो है इसको प्रतिपादित किया गया है।
बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स के बारे में। निम्नलिखित में से किसे आत्मघाती थैली कहा जाता है, ये आपको बताना है। आत्मघाती थैली किसको कहा जाएगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है लाइसोसोम। और ये क्वेश्चन जो है बार बार आपकी परीक्षा में पूछा जाता है और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। इंपॉर्टेंट तो आपके जो हंड्रेड क्वेश्चन है सारे के सारे हो जाते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन जो है और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। थर्टी सिक्स का करेक्ट आंसर आपका हो जाता है लाइसोसोम। आत्मघाती थैली आपसे पूछा गया किसको कहा जाएगा, तो लाइसोसोम को आत्मघाती थैली कहा जाएगा। बात कर लेते हैं थर्टी सेवन के बारे में। आनुवांशिकता की खोज किसके द्वारा की गई थी ये आपको बताना है। आनुवांशिकता की खोज ये आपकी की गई थी ग्रेगर जॉन मेंडल के द्वारा, ठीक है। और ये उन्होंने जो है मटर के पौधे पर जो है इन्होंने रिसर्च की थी, ठीक है, ये भी आप जानते हैं। मटर के पौधे पर रिसर्च की थी ग्रेगर जॉन मेंडल ने और आनुवांशिकता का पता लगाया था। बात कर लेते हैं थर्टी एट के बारे में। आनुवांशिकता की मूलभूत इकाई क्या है ये आपको बताना है। जो आपकी आनुवांशिकता हो जाती है इसकी मूलभूत इकाई क्या होती है, तो ये आपकी जीन हो जाती है, ठीक है। जीन से ही जो है आनुवांशिकता का पता चल जाता है। बात कर लेते हैं थर्टी नाइन के बारे में। डीएनए में पाए जाने वाले द्विकुंडलीय संरचना किसके द्वारा दी गई है, ये आपको बताना है। जो आपकी डीएनए में पाई जाती है द्विकुंडली संरचना ये किसके द्वारा दी गई है? ग्रेगर जॉन मेंडल के द्वारा, हरगोविंद खुराना के द्वारा, वाटसन तथा क्रिक के द्वारा, या आपका बरबरा या मैक्लिनटॉक के द्वारा। और थर्टी नाइन का जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है वाटसन और क्रिक के द्वारा। वाटसन तथा क्रिक के द्वारा डीएनए में पाए जाने वाले द्विकुंडली जो संरचना है उसका सिद्धांत दिया गया था। बात कर लेते हैं फोर्टी के बारे में। निम्नलिखित में कौन सही हो जाएगा ये आपको बताना है। इधर आपके जीवधारी दिए जाते हैं, इधर आपके उनके वैज्ञानिक नाम दिए जाते हैं और इनसे भी जो है काफ़ी क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। और यहाँ हम बात करेंगे धान की। सही आपसे पूछा गया कौन सा हो जाता है, तो धान की बात करेंगे तो धान को जो है ट्रिटिकम एस्टिवम नहीं कहा जाएगा। और धान को क्या कहा जाएगा? धान को कहा जाएगा आपका ओरिजा सैटिवा कहा जाएगा आपका धान को, ठीक है। और ये आपका हो जाता है गलत। गेहूं की बात की गई है तो गेहूं को क्या कहा जाएगा? गेहूं को आपका ट्रिकम एस्टिवम कहा जाएगा। तो ये आपका जो है ये भी गलत हो जाता है। बात कर लेंगे चने की, तो चने को क्या कहा जाएगा? चने को आपका सिसिर एरिनियम कहा जाएगा। तो ये आपका करेक्ट हो जाता है। आपसे पूछा गया सही कौन सा है, तो सी आपका सही हो जाता है। सरसों की बात करेंगे, सरसों को क्या कहा जाएगा? तो सरसों को आपका बेसिका कहा जाएगा, बेसिका कैपेस्ट्रियस ये कहा जाएगा सरसों को, ठीक है। आपने देख लिया किसको क्या कहा जाता है और आपसे करेक्ट आंसर पूछा गया था, करेक्ट आंसर आपका हो जाता है सी। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सा सही हो जाएगा? इस तरह के क्वेश्चन जो है ज़्यादा आपसे पूछे जाते हैं।
और इसका जो करेक्ट आंसर है ये हो जाएगा आपका टमाटर में जो है आपका लाइकोपिन पाया जाएगा। गाजर में विटामिन नहीं पाया जाएगा, गाजर में पाया जाता है आपका कैरोटीन, कैरोटीन पाया जाएगा आपका गाजर में। चुकंदर में क्या पाया जाएगा? तो चुकंदर में आपका बीटानिन पाया जाएगा। क्या पाया जाएगा? बीटानिन पाया जाएगा आपका चुकंदर में। और टमाटर में आप लाइकोपीन हो ही जाता है। बात कर लेते हैं फोर्टी टू के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सा सही हो जाता है ये आपको बताना है। इधर आपके जीव दिए गए हैं, इधर आपके गुणसूत्र दिए जाते हैं। खरगोश की बात करेंगे, खरगोश में कितने गुणसूत्र हो जाते हैं? तो खरगोश में आपके चवालीस गुणसूत्र हो जाते हैं और यही जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। कुत्ते की बात करेंगे, कुत्ते में कितने गुणसूत्र हो जाएंगे? तो कुत्ते में आपके अठहत्तर हो जाते हैं, अड़तालीस नहीं होंगे। कितने हो जाएंगे? अठहत्तर हो जाएंगे। आलू में कितने गुणसूत्र हो जाते हैं? तो आलू में आपके छियालीस नहीं होंगे, आलू में हो जाएंगे आपके अड़तालीस। चूहे की बात की गई है, चूहे में आपके कितने गुणसूत्र होते हैं? तो चूहे में आपके अड़तीस नहीं होते हैं, चूहे में आपके चालीस गुणसूत्र मिल जाते हैं। ठीक है, आपसे सही पूछा गया था तो सही आपका ए हो जाता है खरगोश। बात कर लेते हैं फोर्टी थ्री के बारे में। निम्नलिखित में से कौन नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला जैव उर्वरक नहीं है, ये आपको बताना है। फोर्टी थ्री की बात की गई है और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है इशियोडोमोनास, ये हो जाता है इशियोडोमोनास। ठीक है, ये नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला जैव उर्वरक नहीं है और बाकी जो है ये सब जो है नाइट्रोजन को स्थिरीकरण करते हैं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर के बारे में। टू फोर डी क्या है? टू फोर डी क्या है ये आपको बताना है। और ये एक जो है खरपतवार नाशी हो जाता है टू फोर डी। ठीक है, ये आपको याद रखना है, इससे जो है कई बार परीक्षा में क्वेश्चन पूछा गया है। बात कर लेते हैं फोर्टी फाइव के बारे में। मानव शरीर में पानी कितने प्रतिशत हो जाता है ये आपको बताना है। मानव शरीर में कितने प्रतिशत पानी होता है और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है पैंसठ प्रतिशत, सिक्सटी फाइव प्रतिशत पानी हो जाता है मानव के शरीर में। बात कर लेते हैं फोर्टी सिक्स के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही है ये आपको बताना है, कौन सा सही हो जाता है। फोर्टी सिक्स की बात की गई है और इसका जो करेक्ट आंसर है ये हो जाता है आपका लिंगामेंट जो है ये आपका एक हड्डी को दूसरी हड्डी से जोड़ता है, एक हड्डी को दूसरी हड्डी से जोड़ता है, ये आपका लिंगामेंट हो जाता है। कार्टिलेज की बात की गई है तो ये आपका लचीला और अर्ध कठोर संयोजी ऊतक हो जाता है, तो ये आपका गलत हो जाता है। ठीक है, कार्टिलेज जो है एक लचीला और अर्ध कठोर संयोजी ऊतक हो जाता है। कंडरा की बात की गई है, कंडरा क्या हो जाता है? तो कंडरा ये अस्थि और दांत को मजबूत नहीं बनाता है। ठीक है, कंडरा मांसपेशी को हड्डी से जोड़ने वाला एक संयोजी ऊतक हो जाता है। और बात कर लेते हैं जो आपका सीटी रम दिया गया है, सीटी रम एक छाती में पाई जाने वाली हड्डी हो जाती है, तो ये जो है हो जाती है छाती में पाई जाने वाली हड्डी सीटी रम। और फोर्टी सिक्स का करेक्ट आंसर आपका हो जाता है बी।
बात कर लेते हैं फोर्टी सेवन के बारे में। एक अस्थि एवं दंत निर्माण तथा इसकी मजबूती के लिए आवश्यक तत्व नहीं है। कौन सा आवश्यक तत्व नहीं है ये आपको बताना है। तो जो क्लोरीन है ये इसके लिए आवश्यक नहीं है, ठीक है। फास्फोरस इसके लिए आवश्यक हो जाता है, क्लोरीन, फ्लोरीन ये भी आवश्यक हो जाता है और कैल्शियम भी जो है आवश्यक हो जाता है आपका अस्थि और दंत निर्माण की मजबूत करने के लिए, लेकिन क्लोरीन की आवश्यकता उसमें नहीं होती है। बात कर लेते हैं फोर्टी एट के बारे में। निम्नलिखित में से शरीर का सबसे मजबूत भाग कौन सा हो जाएगा? अस्थि, जबड़े, दंत या फिर दंत वल्क। सबसे मजबूत भाग पूछा गया कौन सा हो जाता है, और इसका जो करेक्ट आंसर ये आपका हो जाता है दंत वल्क। दंत वल्क जो है ये आपका सबसे मजबूत भाग हो जाता है शरीर का। बात कर लेते हैं फोर्टी नाइन के बारे में। निम्न में से किसके पाचन में लार सहयोग करती है ये आपको बताना है। किसके पाचन में लार सहयोग करती है? वसा के, रेशे के, कार्बोहाइड्रेट के या फिर आपका स्टार्च के। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है डी, यानी स्टार्च के। स्टार्च के पाचन में सहयोग करती है लार। बात कर लेते हैं फिफ्टी के बारे में। एंजाइम क्या होते हैं ये आपको एंजाइम आपसे पूछे गए हैं और इसका जो करेक्ट आंसर ये आपका हो जाता है प्रोटीन। जो आपके एंजाइम होते हैं ये प्रोटीन होते हैं। बात कर लेते हैं फिफ्टी वन के बारे में। कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को एथेनॉल में बदलता है ये आपको बताना है। कौन सा एंजाइम हो जाएगा जो ग्लूकोज को एथेनॉल में बदलेगा? तो ये हो जाएगा आपका जाइमेज। जाइमेज ऐसा जो है, जाइमेज ऐसा एंजाइम है जो ग्लूकोज को एथेनॉल में बदल देता है। बात कर लेते हैं फिफ्टी टू के बारे में। कौन सा एंजाइम प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदलता है जो अग्नाशय के रस में मौजूद होता है, ये आपको बताना है। फिफ्टी टू की बात की गई है और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपको हो जाता है ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन एंजाइम प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदल देता है और ये अग्नाशय में रस में मौजूद हो जाता है। बात कर लेते हैं फिफ्टी थ्री के बारे में। मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी हो जाती है ये आपको बताना है। दूसरी ग्रंथि पूछी गई है जो सबसे बड़ी हो जाती है, तो ये हो जाती है आपकी अग्नाशय। अग्नाशय जो है ये आपकी दूसरी ग्रंथि हो जाती है सबसे बड़ी। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर के बारे में। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और इधर आपकी सूची एक हो जाती है, इधर आपकी सूची दो हो जाती है। विटामिन की बात की गई है तो विटामिन किससे संबंधित हो जाती है? ये आपकी एस्कॉर्बिक अम्ल से संबंधित हो जाती है आपकी विटामिन। ए का दो दिया गया है और ए का दो आपको कंफ्यूज करने के लिए तीन जगह दिया गया है। एंजाइम की बात करेंगे तो ये आपका इरिप्सिन से संबंधित हो जाता है आपका एंजाइम। बी का आपका तीन हो जाता है और बी का तीन केवल एक ही ऑप्शन में आपको दिया गया है, ठीक है, और करेक्ट भी आपका यही हो जाता है। हार्मोन की बात करेंगे तो हार्मोन ये आपका ऑक्सीटोसिन जो होता है ये आपका एक हार्मोन हो जाता है और प्रोटीन ये आपका कैरेटीन हो जाता है, ठीक है। इस तरह से जो है आप इनकी मैचिंग कर सकते हैं। और आपका जो करेक्ट आंसर है ए का दो हो जाएगा, बी का तीन, सी का एक और डी का चार आपका हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही है ये आपको बताना है, सही आपसे पूछा गया है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है जो आपका फल शर्करा होती है ये आपकी फ्रक्टोज हो जाती है। और यहाँ से जो है सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। स्टीविया की बात करेंगे, या ये आपका हार्मोन नहीं है तो स्टीविया आपका प्राकृतिक स्वीटनर हो जाता है, ठीक है। ये आपका हो जाता है जो आपका नेचुरल यानी प्राकृतिक जो आपका स्वीटनर होता है, ठीक है। ये क्या हो जाता है तो ये आपका हो जाता है स्टीविया। विटामिन की बात करेंगे, ये आपका कैरोटीन, ये आपका कैरेटीन नहीं है, ये आपका कैरोटीन हो जाता है। प्रोटीन की बात करेंगे तो प्रोटीन आपका एक कैरोटीन नहीं है, ये आपका कैरेटीन हो जाता है, ठीक है। इस तरह से जो है इनके आंसर हो जाते हैं। पचपन का आपका करेक्ट आंसर हो जाता है बी। बात कर लेते हैं फिफ्टी सिक्स के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही है ये आपको बताना है, कौन सा सही है। राइबोफ्लेविन की बात की गई है, ये किससे संबंधित हो जाता है, तो ये आपका बीटा विटामिन टू से संबंधित हो जाता है और ये आपका हो जाता है गलत, ठीक है। विटामिन बी थ्री दिखाया गया है, ये आपका गलत हो जाता है। राइबोफ्लेविन जो होता है ये आपका विटामिन बी टू से संबंधित हो जाता है। पायरिडॉक्सिन की बात करेंगे, पायरिडॉक्सिन ये आपका विटामिन सिक्स से संबंधित हो जाता है, तो ये भी आपका गलत हो जाता है। ये आपका सिक्स से संबंधित हो जाता है, ये आपका टू से संबंधित हो जाता है। साइनोकोबालामिन की बात करेंगे, ये आपका विटामिन बी ट्वेल्व से संबंधित हो जाएगा, तो ये आपका करेक्ट हो जाता है। साइनोकोबालामिन की बात करेंगे, विटामिन बी ट्वेल्व से संबंधित हो जाता है। बात कर लेंगे टोकोफेरोल की, तो ये आपका विटामिन के से संबंधित नहीं है, टोकोफेरोल हो जाता है विटामिन ई से संबंधित, ठीक है, ये आपका करेक्ट हो जाता है। बात कर लेते हैं फिफ्टी सेवन के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही है ये आपको बताना है, सही आपको बताना है कौन सा हो जाएगा। और यहाँ जो है जनन की जो जनन क्षमता की कमी होती है ये किसकी कमी से हो जाती है, तो ये आपका टोकोफेरोल की कमी से हो जाती है और ये हो जाता है विटामिन ई, ठीक है, ये हो जाता है आपका विटामिन ई और ये आपका हो जाता है विटामिन के की कमी से ये नहीं होती है। रक्त का थक्का जमना ये विटामिन ई की कमी से नहीं होगा, ये हो जाएगा विटामिन के की कमी से, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। बाल सफ़ेद होंगे आपके किसकी कमी से होंगे, तो बाल सफ़ेद आपके हो जाता है विटामिन बी फाइव की वजह से और यही जो है आपका करेक्ट हो जाता है। जीरो फिलेथीमिया की बात करेंगे, ये आपका विटामिन ए से संबंधित हो जाएगा, ये भी आपका गलत हो जाएगा, ठीक है, ये आपका विटामिन ए से संबंधित हो जाता है। आपसे पूछा गया सही कौन सा है, तो सही केवल सी हो जाता है। बात कर लेते हैं फिफ्टी एट के बारे में। सहायक आहार कारक किसे कहा जाता है ये आपको बताना है। सहायक आहार कारक हो जाते हैं, कौन सा हो जाता है, तो ये हो जाता है आपका विटामिन। विटामिन जो है एक सहायक आहार कारक हो जाता है। बात कर लेते हैं फिफ्टी नाइन के बारे में। कौन सी विटामिन शरीर से संचित नहीं होता है ये आपको बताना है। शरीर से संचित नहीं होता है तो ये हो जाता है आपका विटामिन सी। विटामिन सी जो है ये शरीर में संचित नहीं होता है और इसको जो है आपको एक्स्ट्रा जो है लेना पड़ता है, ठीक है। एक्सटर्नल रूप से आपको मिल जाएगी विटामिन सी, ठीक है। ये जो है शरीर में नहीं बनती है, बाकी जो है सब शरीर में बन जाती हैं। और विटामिन सी आपके खट्टे फलों में पाई जाती है, ये भी आपसे पूछा जाता है। और विटामिन सी का सबसे जो अच्छा स्रोत है वो आपका आंवला हो जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। आंवला जो है विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर साठ के बारे में। हरी सब्जियां किसका अच्छा स्रोत होती है ये आपको बताना है। हरी सब्जियों में सबसे अच्छा क्या पाया जाता है? अल्फा कैरोटीन पाया जाएगा, कैरोटीन, बीटा कैरोटीन या फिर आपका कैरेटीन। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है बीटा कैरोटीन। बीटा कैरोटीन ये आपका हरी सब्जियों में, हरी सब्जियों का अच्छा स्रोत माना जाता है। बात कर लेते हैं सिक्सटी वन के बारे में। कैसीन क्या है? कैसीन आपसे पूछा गया कैसीन क्या हो जाता है, तो कैसीन एक जो है ये प्रोटीन हो जाता है। बात कर लेते हैं सिक्सटी टू के बारे में। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और इधर आपकी सूची एक दी गई है, इधर आपकी सूची दो दी जाती है। बात कर लेते हैं बाल से संबंधित, बाल जो है किससे संबंधित हो जाएगा ये आपको बताना है। तो बाल में आपका पाया जाता है केराटिन। केराटिन जो है ये बाल में पाया जाता है। प्रोटीन एवं वसा की बात करेंगे तो ये आपकी पाई जाती है मूंगफली में। मूंगफली में आपकी प्रोटीन और वसा पाई जाएगी। बात करते हैं ग्लूटीन की, तो ग्लूटीन आपका गेहूं से संबंधित हो जाता है। सैकरीन की बात करेंगे तो सैकरीन ये आपका जो आपकी कृत्रिम मिठास है, जो आपकी बनाई जाती है कृत्रिम रूप से, उसमें जो है आपकी सैकरीन पाई जाती है, ठीक है। और इस हिसाब से आपका ए का हो जाएगा दो और ए का दो आपका दो ऑप्शन में दिया गया है और बी का एक भी जो है ये आपका दोनों ऑप्शन में दिया गया है और सी का आपका फोर हो जाएगा और सी का फोर आपका ऑप्शन नंबर बी में दिया जाता है। सिक्सटी टू का करेक्ट आंसर आपका हो जाता है बी। बात कर लेते हैं सिक्सटी थ्री के बारे में। मानव शरीर का कौन सा भाग शरीर ताप को नियंत्रित करता है ये आपको बताना है। मस्तिष्क, फेफड़ा, श्वसन क्रिया या फिर आपका हृदय। सिक्सटी थ्री की बात की गई है और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है फेफड़ा। फेफड़ा जो है ये आपका शरीर के ताप को नियंत्रित करता है। बात कर लेते हैं सिक्सटी फोर के बारे में। रक्त का पीएच होता है, रक्त का पीएच मान कितना होता है ये आपको बताना है। तो रक्त जो है ये आपका हो जाता है सातों दिन चलेगा और चारों टाइम चलेगा, ठीक है। सातों दिन आपका रक्त चलता रहता है और चारों टाइम चलता रहता है, सुबह दोपहर शाम रात सब जो है ये चलता रहता है, ठीक है। तो इस तरह से जो आप कह सकते हैं सेवन पॉइंट फोर ये हो जाता है रक्त का पीएच मान, ठीक है। इस तरह से जो है आप इसको याद रख सकते हैं।
बात कर लेते हैं 65 के बारे में। हमारे शरीर में रक्त का दाब होता है, हमारे शरीर में रक्त का दाब कितना होता है ये आपको बताना है। वायुमंडलीय दाब से कम होता है, वायुमंडलीय दाब के समान होता है, वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है या फिर इनमें से कोई नहीं। 65 की बात की गई है और इसका जो करेक्ट आंसर है यह आपका हो जाता है वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। ठीक है, हमारे शरीर में जो रक्त का दाब होता है यह आपका वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। बात कर लेते हैं 66 के बारे में। ए बी रक्त वाले व्यक्ति को सार्विक रक्त आदाता कहा जाता है। क्यों क्यों कहा जाता है सार्विक रक्त आदाता? और इसका जो करेक्ट आंसर है यह हो जाता है आपका बी, यानी उसमें रक्त में प्रतिपिंड एंटीबॉडी का जो है अभाव हो जाता है। किसमें अभाव हो जाता है एंटीबॉडी का? तो ये आपका ए बी हो जाता है। ए और बी रक्त वाले जो व्यक्ति होते हैं उनमें आपका एंटीबॉडी का अभाव हो जाता है। बात कर लेते हैं 67 के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही है ये आपको बताना है। सही आपसे पूछा गया है, सही कौन सा हो जाएगा? औसत रक्तचाप की बात करेंगे तो ये आपका हो जाता है 80 से 120। ठीक है, तो ये तो आपका 80 120 ये आपका उल्टा दिया गया है, तो ये 120 और 80 हो जाता है। ठीक है, तो ये आपका हो जाता है 120 और 80, तो ये तो आपका हो जाता है गलत। रक्त में जो लाल रंग है किसकी वजह से हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका हीमोग्लोबिन की वजह से, और यहाँ आपका जो है होमोसाइनिन दिया गया है, ये भी आपका गलत हो जाएगा। रक्त में जो लाल रंग है ये आपका हीमोग्लोबिन की वजह से हो जाता है। रक्तचाप मापने का जो यंत्र है ये कौन सा हो जाएगा? तो रक्तचाप मापने का यंत्र है ये आपका स्फिग्मोमैनोमीटर हो जाता है। सार्वभौमिक प्रदाता की बात करेंगे तो ये आपका कौन सा हो जाएगा? तो ये आपका ए बी नहीं है, ये आपका हो जाता है ओ। ठीक है, ओ जो है ये आपका सार्वभौमिक रक्त प्रदाता हो जाता है। आपसे पूछा गया सही कौन सा, तो सही आपका केवल सी हो जाता है। बात कर लेते हैं 68 के बारे में। रक्त समूह की खोज की है, रक्त समूह की खोज किसके द्वारा की गई है ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर ये आपको हो जाता है कार्ल लैंडस्टीनर के द्वारा रक्त समूहों की खोज की गई है। बात कर लेते हैं 69 के बारे में। डायलिसिस संबंधित है, तो डायलिसिस किससे आपको बताना है? ये हो जाता है आपका वृक्क से संबंधित। डायलिसिस जो है ये आपका वृक्क से संबंधित हो जाता है। और डायलिसिस जो है ये कृत्रिम वृक्क हो जाता है। वृक्क माने किडनी होती है, तो ये आपकी किडनी हो जाती है। ठीक है, वृक्क को जो है किडनी कहा जाता है और ये उस समय काम करता है जब आदमी की दोनों किडनियाँ काम करना बंद कर देती है। ठीक है, उस समय जो है डायलिसिस किया जाता है। बात कर लेते हैं 70 के बारे में। मानव वृक्क में पथरी पाए जाने वाला प्रथम यौगिक कौन सा हो जाता है? प्रथम यौगिक कौन सा हो जाएगा जिससे जो है मानव के पथरी बनती है वृक्क में? किडनी में जो है आपकी पथरी हो जाती है, किसकी वजह से हो जाती है? तो ये हो जाता है आपका कैल्शियम ऑक्जेलेट। कैल्शियम ऑक्जेलेट एक प्रमुख यौगिक हो जाता है वृक्क में पथरी बनने वाला।
बात कर लेते हैं सेवेंटी वन के बारे में। मानव मूत्र का पीला रंग किस वर्णक के कारण होता है, ये आपको बताना है। साइटोक्रोम, यूरोक्रोम, हीमोक्रोम या फिर आपका फेनालीक्रोम। किसकी वजह से जो है मानव का मूत्र जो है पीला हो जाता है? और इसका जो करेक्ट आंसर ये आपका हो जाता है यूरोक्रोम। यूरोक्रोम की वजह से जो है ये आपका हो जाता है मानव का मूत्र जो है ये आपका पीला हो जाता है। बात कर लेते हैं सेवेंटी टू के बारे में। शरीर का तापमान नियंत्रित होता है। शरीर का तापमान किससे नियंत्रित होता है? तो ये हो जाता है आपका जो हाइपोथैलेमस ग्रंथि होती है उससे जो है आपका शरीर का तापमान नियंत्रित होता है, ठीक है। और शरीर का तापमान जो साधारणतः होता है वो कितना होता है? तो अगर फॉरेनहाइट में बात करेंगे तो ये आपका हो जाता है अट्ठानवे पॉइंट सिक्स फॉरेनहाइट, ये हो जाता है आपका शरीर का तापमान, ठीक है। बात कर लेते हैं सेवेंटी थ्री के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही है ये आपको बताना है। लव हार्मोन की बात करेंगे तो ये आपका ऑक्सीटोसिन हो जाता है, तो ये आपका वैसोप्रेसिन दिया गया है, ये आपका गलत हो जाता है। लव हार्मोन जो है ये आपका हो जाता है ऑक्सीटोसिन। बात कर लेते हैं एल टी एच की, तो ये आपका त्वचा के रंग से संबंधित नहीं होता, ये भी आपका गलत हो जाता है। और एस टी एच की बात करेंगे तो ये आपका शरीर की वृद्धि के लिए जिम्मेदार हो जाता है, और यहाँ जो है कुछ और दिया गया है, टेस्टोस्टेरोन उत्पादन दिया गया है, ये भी आपका गलत हो जाता है। और यहाँ बात करते हैं जो आपका एम एस एच होता है ये आपका त्वचा के रंग से संबंधित हो जाता है, तो ये जो है आपका सही हो जाता है। एम एस एच जो होता है ये आपका त्वचा के रंग से संबंधित हो जाता है। बात कर लेते हैं सेवेंटी फोर के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही है ये आपको बताना है। सही आपसे पूछा गया है और इसमें जो सही हो जाएगा ये आपका हो जाता है मेलाटोनिन जो होता है ये आपका निंद्रा के नियंत्रण से संबंधित हो जाता है, ठीक है। प्रोस्टे जो स्टेरोन होता है ये किससे संबंधित हो जाता है? ये आपका महिला के गर्भाशय से संबंधित हो जाता है, ठीक है। महिला के गर्भाशय से संबंधित हो जाता है आपका प्रोटे प्रोजेस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन की बात करेंगे तो ये तो ये आपका पुरुष के वृषण से संबंधित हो जाता है और ये आपका इधर संबंधित हो जाता है। इंसुलिन की बात करेंगे ये आपका यकृत से संबंधित नहीं है, इंसुलिन आपका अग्नाशय से संबंधित हो जाता है, ये हो जाता है आपका अग्नाशय से संबंधित, ठीक है। और इस तरह से जो है आपका चौहत्तर का करेक्ट आंसर आपका डी हो जाता है। बात कर लेते हैं सेवेंटी फाइव के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही है ये आपको बताना है। सेवेंटी फाइव की बात की गई है और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है जड़ मानवता जो है ये मानसिक एवं शारीरिक विकास को अवरुद्ध कर देती है, और जब मानसिक और शारीरिक विकास रुक जाता है उसको जो है जड़ मानवता कहा जाता है, ठीक है। और ये ही जो है आपका करेक्ट हो जाता है। ऑक्सीटोसिन की बात करेंगे ये किससे संबंधित हो जाता है, तो ये आपका जो आपकी स्तन की ग्रंथियां होती हैं उनसे संबंधित हो जाता है आपका ऑक्सीटोसिन।
गैस्ट्रिन की बात करेंगे तो गैस्ट्रिन आपका ये अम्ल के स्रावण को उद्दीप्त करता है, तो ये भी आपका गलत हो जाता है। और एपिनेफ्रिन की बात करेंगे, हृदय गति में जो वृद्धि करता है, ठीक है, वृद्धि करता है हृदय गति में, यहाँ मंद होना दिखाया गया है, ठीक है, तो ये भी आपका गलत हो जाता है। सही आपका केवल हो जाता है सी। और कम समय में बेहतर तैयारी करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं और हमें मोटिवेट करने के लिए एक लाइक तो आप कर सकते हैं। और इस वीडियो की फ्री पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं और अब आप हमारे व्हाट्सअप चैनल से भी जुड़ सकते हैं। इन दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 76 के बारे में। कौन सा हार्मोन लड़ो और उड़ो हार्मोन कहलाता है? लड़ो और उड़ो हार्मोन कौन सा हो जाता है ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है एड्रीनेलिन। एड्रीनेलिन जो होता है ये आपका लड़ो और उड़ो हार्मोन कहलाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 77 के बारे में। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। इधर आपकी सूची एक दी गई है, इधर आपकी सूची दो दी गई है। और यहाँ हम बात करेंगे सबसे पहले नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट की, तो ये आपका हो जाता है लखनऊ से संबंधित और ए का आपका हो जाता है दो, ठीक है, ए का आपका दो हो जाता है। और इधर फिर बात कर लेंगे Indian Institute of Sugar Technology की, ये कहाँ से संबंधित हो जाएगा? Indian Institute of Sugar Technology, तो ये आपका हो जाता है कानपुर से संबंधित, ठीक है। और बी का आपका हो जाता है चार, बी का आपका हो जाएगा चार। और इसके बाद बात कर लेते हैं भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान की, ये किससे संबंधित हो जाता है? भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान ये आपका वाराणसी से संबंधित हो जाता है। और सी का आपका हो जाता है तीन। बात कर लेते हैं फोर के बारे में। राष्ट्रीय पादप जीनोम अनुसंधान, तो ये आपका एक ही बच जाता है दिल्ली, ठीक है, और फोर का आपका हो जाता है एक, ठीक है। इस तरह से जो है आप इसके आंसर लगा सकते हैं। ए का दो, बी का चार, सी का तीन और चार का आपका एक हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 78 के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सा सही है ये आपको बताना है। सही आपसे पूछा गया है और इसमें जो सही हो जाएगा वो हो जाएगा आपका केंद्रीय औषधीय और सुरभि पादप संस्थान, ये आपका लखनऊ से संबंधित हो जाता है। केंद्रीय चावल शोध संस्थान की बात करेंगे, ये आपका चंडीगढ़ में नहीं है, ये कहाँ हो जाएगा? तो ये आपका बहुत फेमस है और ये बार बार आपकी परीक्षा में पूछा जाता है और ये आपका हो जाता है कटक में, और कटक हो जाता है आपका उड़ीसा में। डीएनए फिंगर प्रिंटिंग और डायग्नोस्टिक्स केंद्र की बात करेंगे, ये कहाँ से संबंधित हो जाता है? तो ये आपका हैदराबाद से संबंधित हो जाता है और यहाँ जो है नागपुर दिखाया गया है, ठीक है। कहाँ से हो जाएगा? ये आपका हैदराबाद में हो जाएगा। बात कर लेते हैं सूक्ष्मजीवी प्रौद्योगिकी संस्थान, ये आपका हो जाता है हैदराबाद में नहीं है, ये आपका हो जाता है नागपुर में, ठीक है। इस तरह से जो है आपका क्वेश्चन हो जाएगा। करेक्ट कौन सा हो जाएगा? करेक्ट आपका हो जाता है बी। बी जो है ये आपका लखनऊ से संबंधित हो जाता है। बात कर लेते हैं 79 के बारे में।
निम्नलिखित में से कौन सही है? कौन सही है ये आपको बताना है। विश्व पोलियो दिवस की बात करेंगे, ये आपका जो है 12 अक्टूबर से संबंधित नहीं है, ये आपका हो जाता है 24 अक्टूबर से संबंधित, ठीक है, 24 अक्टूबर हो जाएगा विश्व पोलियो दिवस। बात कर लेते हैं विश्व मलेरिया दिवस की, तो ये आपका 25 अप्रैल से संबंधित हो जाता है। आपसे पूछा गया करेक्ट कौन सा, तो बी आपका करेक्ट हो जाएगा। विश्व मधुमेह दिवस की बात करेंगे, ये आपका 14 अक्टूबर से संबंधित नहीं है, ये आपका हो जाता है 14 नवंबर से संबंधित। बात कर लेते हैं विश्व स्वास्थ्य दिवस की, तो ये आपका 5 अप्रैल नहीं होता है, ये आपका हो जाता है 7 अप्रैल, ठीक है। इस तरह से जो है आपके क्वेश्चन का आंसर करेक्ट हो जाएगा बी। विश्व मलेरिया दिवस ये आपका 25 अप्रैल से संबंधित हो जाता है। और चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 80 के बारे में। निम्नलिखित में से कौन गलत है ये आपको बताना है। गलत आपसे बताना है कौन सा हो जाएगा। नीली क्रांति की बात करते हैं तो नीली क्रांति आपकी मत्स्य से संबंधित हो जाती है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। काली क्रांति ये भी आपकी पेट्रोलियम से संबंधित हो जाती है। गोल क्रांति ये आपकी अंडा उत्पादन से संबंधित नहीं है। गोल क्रांति ये आपकी आलू उत्पादन से संबंधित हो जाती है, ठीक है, आलू के उत्पादन से संबंधित हो जाती है आपकी गोल क्रांति। ग्रे क्रांति की बात करेंगे, ये आपका उर्वरक से संबंधित हो जाती है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है, आपसे गलत पूछा गया तो गलत आपका केवल सी हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 81 के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही है ये आपको बताना है। सही आपसे पूछा गया है कौन सा हो जाएगा। बात कर लेते हैं जो आपका कार्बोनिक अम्ल होता है तो ये किससे संबंधित हो जाता है, ये आपका हो जाता है सोडा वाटर से। कार्बोनिक अम्ल ये आपका सोडा वाटर से संबंधित हो जाता है। टार्टिक अम्ल की बात करेंगे तो टार्टिक अम्ल ये आपका अंगूर में हो जाता है, ठीक है। आपसे पूछा गया सही कौन सा है तो सही आपका हो जाता है बी, यानी टार्टिक अम्ल से संबंधित हो जाता है आपका अंगूर। ब्यूटेरिक अम्ल की बात करेंगे तो ब्यूटेरिक अम्ल आपका नींबू पे नहीं होगा, ये आपका हो जाता है मक्खन में। और लैक्टोबैसिलस ये कहाँ पाया जाएगा, तो लैक्टोबैसिलस जो है ये आपका दूध में पाया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से जो है आपके ये गलत हो जाता है और सही केवल आपका बी हो जाता है। बात कर लेते हैं 82 के बारे में। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और इधर आपकी सूची एक दी गई है, इधर आपकी सूची दो दी गई है। बात कर लेते हैं हड्डियों में जो उपस्थित आपका यौगिक होता है ये कौन सा हो जाता है, तो ये हो जाता है आपका कैल्शियम फास्फेट। कैल्शियम फास्फेट आपका हो जाता है हड्डियों में उपस्थित यौगिक। साइट्रिक अम्ल की बात करेंगे तो ये आपका नींबू से संबंधित हो जाता है और ए का आपका हो जाता है तीन और ए का तीन आपका दिया गया है ऑप्शन नंबर बी में, और बी का आपका एक हो जाता है साइट्रिक अम्ल नींबू से संबंधित। वैश्विक तापन की बात की गई, ये आपका कार्बन डाइऑक्साइड से संबंधित हो जाता है। और बैसिलस थुरिनजिएंसिस जो है ये आपका जैविक कीटनाशक से संबंधित हो जाता है, ठीक है। और आपसे पूछा गया सुमेलित कौन सा हो जाएगा, तो बी जो है ये आपके सुमेलित हो जाएगा।
बात कर लेते हैं एट्टी थ्री के बारे में। कौन सा वनस्पति तेल हृदय रोगियों के लिए उपयुक्त है ये आपको बताना है। कौन सा वनस्पति तेल ये आपका हृदय रोगियों के लिए उपस्थित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर ये आपका हो जाता है सूरजमुखी का तेल। सूरजमुखी का जो तेल होता है ये आपका हृदय रोगियों के लिए उपयुक्त हो जाता है। बात कर लेते हैं एट्टी फोर के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही है ये आपको बताना है। सही आपसे पूछा गया है और सही जो हो जाता है ये आपका हो जाता है मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग जो है ये आपका संपूर्ण शरीर में विकृति का पूर्ण सही तरह से पता लगाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। क्या किया जाता है? तो ये आपका हो जाता है मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, ठीक है। और ये जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। और पेसमेकर जो है हृदय गति को सामान्य जो है लाने के लिए होता है, ठीक है। तो ये तो आपका गलत हो जाता है। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम की बात करेंगे, ये भी जो है आपका हृदय से संबंधित हो जाता है। हृदय संबंधी जो असामान्यताएं होते हैं उसके लिए जो कार्डियोग्राम हो जाता है। और इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राम की बात करेंगे, ये किससे संबंधित हो जाएगा? तो ये आपका मस्तिष्क की विकृति से संबंधित हो जाता है। जो आपकी मस्तिष्क में असमानताएं होती है उससे संबंधित हो जाता है आपका इलेक्ट्रोट्राइफेलोग्राम। आपसे पूछा गया सही कौन सा है, तो सही आपका डी हो जाता है। बात कर लेते हैं एट्टी फाइव के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही है ये आपको बताना है, कौन सा सही हो जाता है। गेहूं एक उष्णकटिबंधीय पौधा हो जाता है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। गेहूं एक उष्णकटिबंधीय पौधा हो जाता है। बात कर लेते हैं गेहूं को 40 से 50 डिग्री तापमान के आवश्यकता होती है, तो ये आपका हो जाता है गलत। और गेहूं को 40-50 डिग्री सेल्सियस के तापमान की आवश्यकता नहीं होती है, इसको केवल 10 से लेकर 25 तक के टेम्परेचर की आवश्यकता होती है। बात कर लेते हैं उन्नीस सौ तिरसठ में। उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में अमेरिका के बोरलॉग की सहायता से सोनेरा 64, सोनेरा 63, लर्मा रोजा जैसे मैक्सिकन गेहूं प्रजाति का बीज भारत की सरकार ने सर्वप्रथम आयात किया था। तो ये भी आपका गलत हो जाता है। और ये क्यों गलत हो जाता है? तो ये आपका उन्नीस सौ तिरसठ में तो आया था, आयात इसका हुआ था, लेकिन ये अमेरिका के बोरलॉग नहीं थे। तो ये कौन हो जाते हैं? तो ये आपके अमेरिका के रॉकफेलर हो जाता है। तो अमेरिका के कौन थे? तो ये आपके हो जाते हैं रॉकफेलर, एक फाउंडेशन है वहाँ पर, रॉकफेलर फाउंडेशन, ठीक है। तो इनके द्वारा जो है इसका आयात किया गया था भारत में, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। और आपका जो करेक्ट है केवल एक करेक्ट हो जाता है, और करेक्ट कौन सा हो जाता है? तो ये आपका केवल एक, केवल एक दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर सी में। बात कर लेते हैं एट्टी सिक्स के बारे में। निम्नलिखित में से कौन चावल की किस्म नहीं है, ये आपको बताना है। चावल की किस्म कौन सी नहीं है? तो जो आपकी सोनालिका, ये आपके चावल की किस्म नहीं है। सोनालिका ये है आपकी गेहूं की किस्म हो जाती है, ठीक है। गेहूं की किस्म हो जाती है सोनालिका।
और बाकी जो है ये आपका कोहसर, गोविंद, जमुना, ये जो है आपकी चावल की किस्म हो जाती हैं। बात कर लेते हैं एट्टी सेवन के बारे में। निम्नलिखित में से कौन गेहूं की किस्म नहीं है ये आपको बताना है। और इससे पहले इस वीडियो में हमारे हो जाते हैं हंड्रेड क्वेश्चन और सारे जो हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। सारे क्वेश्चनों को आपको देख लेना है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सतासी का आंसर के बारे में। निम्नलिखित में कौन गेहूं की किस्म नहीं है? गेहूं की किस्म कौन सी नहीं है? तो जो आपकी गिरजा होती है ये आपकी गेहूं की किस्म नहीं है। गिरजा ये आपकी हो जाती है मक्का की किस्म, ठीक है। गिरजा जो है यह मक्का की किस्म हो जाती है। बाकी कंचन, भवानी और कल्याण सोना ये आपकी गेहूं की फसलें हो जाती हैं। बात कर लेते हैं एट्टी एट के बारे में। निम्नलिखित में से कौन भैंस की नस्ल नहीं है? बात कर लेते हैं एट्टी एट के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सी भैंस की नस्ल नहीं है ये आपको बताना है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट्टी एट के बारे में और ये आपसे पूछा गया है भैंस की कौन सी नस्ल नहीं है, तो ये आपका हो जाता है लाल सिंधी। लाल सिंधी एक भैंस की नस्ल नहीं है, ये आपकी गाय की नस्ल हो जाती है, ठीक है। लाल सिंधी हो जाती है गाय और बाकी आपकी जाफराबादी, मेहसान और भदावरी ये आपकी भैंस की अच्छी नस्लें हो जाती हैं। बात कर लेते हैं एट्टी नाइन के बारे में। मायोपिया वाला व्यक्ति देख सकता है। जो आपका मायोपिया होता है एक रोग होता है आइज़ के अंदर यानी आँख के अंदर, इसको जो है मायोपिया कहा जाता है और ये देख सकता है नज़दीक स्थित वस्तु को साफ स्पष्ट रूप से। और मायोपिया वाला जो है ये आपको देख सकता है नज़दीक वाली जो आपकी नज़दीक स्थित वस्तु को स्पष्ट रूप से देख सकता है मायोपिया, ठीक है। 89 का करेक्ट आपका ये हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 90 के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही है ये आपको बताना है। सही आपसे पूछा गया है और सही आपका हो जाता है जो आपका हेपेटाइटिस बी होता है, ये आपका प्रोटोजोआ संक्रमण से संबंधित हो जाता है। और बाकी की बात कर लेते हैं जो आपका इंसेफेलाइटिस होता है ये किससे संबंधित हो जाता है, तो ये आपका मस्तिष्क से संबंधित हो जाता है, ठीक है। जीवाणु संक्रमण से ये संबंधित नहीं है। क्वाशियोरकर की बात करते हैं। क्वाशियोरकर ये क्या हो जाता है, तो ये आपका प्रोटीन उपलब्धता की बात करेगा, ये आपका मस्तिष्क से संबंधित नहीं है, ठीक है। क्वाशियोरकर जो है ये आपका प्रोटीन की अधिकता से भी संबंधित हो जाता है, प्रोटीन की अधिकता या प्रोटीन की अल्पता से संबंधित हो जाता है। हेपेटाइटिस बी जो है ये आपका प्रोटोजोआ संक्रमण से संबंधित हो जाता है। और एक आपका हो जाता है ग्वाइटर। ग्वाइटर ये आपका सोडियम की अधिकता से संबंधित नहीं है, ग्वाइटर आपका हो जाता है आयोडीन की कमी से। जो आपका आयोडीन होता है उसकी कमी से आपका ग्वाइटर हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 91 के बारे में। निम्नलिखित में से कौन गलत है ये आपको बताना है। गलत आपसे पूछा गया है। इधर आपकी बीमारी दी गई है, इधर आपके जीवाणु के नाम दिए गए हैं, किसकी वजह से कौन सी बीमारी हो जाती है। बात कर लेते हैं हैजा के बारे में। तो हैजा जो है किससे संबंधित हो जाता है, तो हैजा आपका विब्रियो कोलेरी से संबंधित हो जाता है और ये आपका करेक्ट हो जाता है। ये आपका साल्मोनेला टाइफी के द्वारा हो जाता है, ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। काली खांसी की बात की गई है, ये आपका डिप्लोकोकस न्यूमोनी के द्वारा नहीं होता है। और ये किसकी वजह से हो जाता है, तो ये आपका हीमोफिलस पर्टुसिस हो जाता है। कौन सा हो जाता है, ये आपका हो जाता है हीमो फीलस, हीमोफिलस और आगे हो जाता है आपका पर्टुसिस, पर्टुसिस, ठीक है। इसकी वजह से जो है आपकी काली खांसी हो जाती है। सिफिलिस की बात करेंगे तो ये आपका टेपिनोमा पैलिडम की वजह से हो जाता है, ठीक है। आपसे पूछा गया गलत कौन सा, तो गलत आपका काली खांसी दी गई है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 92 के बारे में। निम्नलिखित में से कौन परजीवी द्वारा होने वाला रोग हो जाता है? परजीवी द्वारा होने वाला रोग कौन सा हो जाता है? और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है मलेरिया। मलेरिया जो है ये आपका परजीवी के द्वारा होने वाला रोग हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 93 के बारे में। निम्नलिखित में से कौन गलत है ये आपको बताना है। गलत कौन सा हो जाता है? और इसका जो गलत हो जाता है ये आपका हो जाता है टर्नर सिंड्रोम, ये आपका सिर के बाल गिरना से संबंधित नहीं है। टर्नर सिंड्रोम जो है ये किससे संबंधित हो जाएगा? तो ये रोग जो है एक स्त्रियों में होता है। समस्या क्या होती है? तो ये आपकी गुणसूत्रों की जो संख्या होती है ये आपकी 45 हो जाती है, ठीक है। इसको जो है टर्नर सिंड्रोम से रिलेटेड करके देखा जाता है। वर्धानता की बात करेंगे, इसमें रोगी को जो है लाल और हरा रंग की पहचान करने की क्षमता नहीं रहती है, तो ये तो आपका हो जाता है करेक्ट। हीमोफीलिया की बात करेंगे तो ये आपका रक्त का थक्का नहीं बनाता है, ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। और बात कर लेते हैं क्लीनेफेल्डर सिंड्रोम के बारे में, ये आपका एक पुरुषों में एक रोग हो जाता है, ठीक है। आपसे पूछा गया गलत कौन सा, तो गलत आपका हो जाता है टर्नर सिंड्रोम। टर्नर सिंड्रोम ये आपका बाल गिरना से संबंधित नहीं होता है। बात कर लेते हैं 94 के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सा सही है? सही आपसे पूछा गया कौन सा हो जाएगा। एच वन एन वन की बात करेंगे, ये आपका स्वाइन फ्लू से संबंधित हो जाएगा, ये बर्ड फ्लू से संबंधित नहीं है। एच फाइव एन वन की बात करेंगे, ये किससे संबंधित हो जाएगा? तो ये आपका बर्ड फ्लू से संबंधित हो जाएगा, ये आपका स्वाइन फ्लू से संबंधित नहीं है। इबोला की बात करेंगे, ये किससे संबंधित हो जाएगा? तो ये आपका प्राणघातक विकास विषाणु हो जाता है इबोला, ठीक है, ये आपका हो जाता है सही। और एलिसा की बात करेंगे, ये आपका आनुवांशिक प्रतिकृति नहीं है, एलिसा हो जाता है, ये आपका एड्स का एक टेस्ट हो जाता है। एड्स का जो पहचान करने के लिए जांच की जाती है उसको जो है एलिसा कहा जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 95 के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सही है ये आपको बताना है। इधर आपके आविष्कार दिए गए हैं, इधर आपके आविष्कारक दिए गए हैं, किसके द्वारा कौन सा आविष्कार हो जाता है ये आपको बताना है। यहाँ हम बात करेंगे विटामिन बी के बारे में, इसका जो आविष्कार किसके द्वारा किया गया था, और विटामिन बी का आविष्कार किया गया था आपका मैकुलन के द्वारा, ठीक है, और ये आपका फंक के द्वारा नहीं किया गया है। होम्योपैथी की बात करेंगे, ये किसके द्वारा की गई थी, तो ये आपका हैनीमैन के द्वारा की गई थी, ये आपका मैकुलन के द्वारा नहीं किया गया है। इंसुलिन की बात करेंगे, ये आपका बैटिंग के द्वारा किया गया है, तो ये आपका करेक्ट हो जाता है।
और इधर आप बात करेंगे बैक्टीरिया की, तो बैक्टीरिया जो है ये आपका ल्यूवेन होक से संबंधित हो जाता है, ये हनीमैन से संबंधित नहीं है। बैक्टीरिया किससे संबंधित हो जाता है? तो ये आपका ल्यूमैन होक से संबंधित हो जाता है, ल्यूमैन होक से संबंधित हो जाता है आपका बैक्टीरिया। आपसे पूछा गया सही कौन सा है, तो सही आपका डी हो जाता है, ठीक है, ये चीज़ आपने समझ लेनी है। बात कर लेते हैं 96 के बारे में। टाइगर मच्छर की संज्ञा किसे प्रदान की जाती है? टाइगर मच्छर की संज्ञा, ठीक है, टाइगर मच्छर है, आपको थोड़ा डर के रहना है टाइगर मच्छर से। यहाँ बात कर लेते हैं 96 के बारे में, और ये हो जाता है आपका एडीज एल्वोपिक्टस। एडीज एल्वोपिक्टस जो है ये आपका टाइगर मच्छर की संज्ञा प्रदान की जाती है एडीज, एडीज एल्वोपिक्टस को। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 97 के बारे में। एंटीबॉडीज़ क्या होती हैं? एंटीबॉडीज़ क्या होती हैं? तो ये हो जाती है आपकी प्रोटीन्स। प्रोटीन जो है इनको एंटीबॉडीज़ कहा जाता है। बात कर लेते हैं 98 के बारे में। किस विटामिन की कमी से फैटी लीवर का विकास होता है? फैटी लीवर का विकास किसकी कमी से होता है ये आपको बताना है। और ये हो जाता है आपका कोलिन्स की कमी से। कोलिन की कमी के द्वारा जो है ये आपका फैटी लीवर का विकास होता है। बात कर लेते हैं 99 के बारे में, और ये हमारा सेकंड लास्ट क्वेश्चन हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सही है, कौन सही है ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है जो आपका दृष्टि वैषम्य होता है, ये प्रकाश की किरणें रेटिना में एक बिंदु पर केंद्रित ना हो पाना, ठीक है, ये हो जाता है आपका दृष्टि वैषम्य, और यही जो है आपका सही हो जाता है। बात कर लेते हैं जरा दूर दृष्टि के बारे में, तो ये आपका आँख के कॉर्निया का रोग नहीं है, ये आपका हो जाता है जो आपकी वृद्धावस्था में लेंस अथवा सिलिस्टी पेशियों की लचक घट जाती है, ये आपका वृद्धावस्था में होने वाला एक रोग हो जाता है, जरा दूर दृष्टि था। बात कर लेते हैं सिले सिलेमा शोध के बारे में, ये आपका प्रकाश सहन नहीं कर पाना, ये भी आपका गलत हो जाता है। और ये हो जाता है जो आपके प्रभावित नेत्र होते हैं उनमें जो है जलन होना, किरकिरीपन का अनुभव होना या पल के सूज जाना, ठीक है, इनको जो है सिले सिले माशोध कहा जाता है। और इसके बाद बात कर लेते हैं रोहा की। रोहा किससे संबंधित हो जाता है? रोहा जो है ये एक वायरस जनित आँख की कॉर्निया का रोग हो जाता है, ठीक है, और ये आपका जो है इनकरेक्ट हो जाते हैं। आपसे पूछा गया सही कौन सा, तो सही केवल आपका डी हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर हंड्रेड के बारे में, और आज का हमारा ये लास्ट क्वेश्चन हो जाता है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। इधर आपके प्लांट हार्मोन दिए गए हैं, इधर आपके कार्य दिए गए हैं, क्या क्या कार्य करते हैं। और यहाँ हम बात करेंगे ऑक्सीजन के बारे में, तो ऑक्सीजन जो है किससे संबंधित हो जाता है? तो ऑक्सीजन संबंधित हो जाता है आपका शिखर प्रभुत्व से। जिब्रेलिन की बात करेंगे, जिब्रेलिन आपका हो जाता है जो आपका कोशिका का विस्तार होता है उससे जो है संबंधित हो जाता है आपका जिब्रेलिन। बात कर लेते हैं साइटोकिनिन के बारे में। साइटोकिनिन ये आपका कोशिका के विभाजन से संबंधित हो जाता है, कोशिका के विभाजन से संबंधित हो जाता है आपका साइटोकिनिन। और एब्सिसिक एसिड ये किससे संबंधित हो जाता है? तो ये आपका वृद्धि अवरोधन से संबंधित हो जाता है। और इस तरह से आप कह सकते हैं ए का आपका चार हो जाएगा, ए का चार आपका दो ऑप्शन में दिया गया है, सी का आपका एक हो जाएगा और सी का बी का आपका एक हो जाएगा और बी का एक आपका दिया गया है ऑप्शन नंबर बी में, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, सी का आपका दो हो जाता है और डी का आपका तीन हो जाता है। और क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का जो करेक्ट आंसर है आपका हो जाता है बी। और आज जो हमने कर लिए हैं टोटल हंड्रेड क्वेश्चन। और कम समय में बेहतर तैयारी के लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं, हमें मोटिवेट करने के लिए एक लाइक भी आप कर सकते हैं। और इस वीडियो की फ्री निःशुल्क पीडीएफ पाने के लिए अब आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं और आप हमारे व्हाट्सअप चैनल से भी जुड़ सकते हैं और वहाँ आपकी कोई फ़ीस नहीं होती है और फ्री पीडीएफ आपको मिल जाती है। और इसके दोनों के लिंक जो हैं आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए नमस्कार।